साथ महीने की प्रेगनेंट एथलीट ने पेरिस ओलंपिक में दिखाया अपना दम मिस्र की ये एथलीट बनी सभी के लिए प्रेरना महिला एथलीट के इस खुलासे से हुए सभी लोग हैरान सोसल मीडिया पर वाइरल हुआ महिला का पोस्ट फ्रांस की राजधानी पेरिस में ओलंपिक खेल चालू है और तमाम देशों के खिलाड़ी अपना शांदार प्रदर्शन दिखा रहे हैं विश्व के इस बड़े इवेंट पर सब की नजरे भी ठीकी हुई है ऐसे में पेरिस ओलंपिक में कई घटनाई सुनने को मिल रही है इसमें से एक ऐसा खुलासा है जिसने सभी को हैरान कर दिया है बता दे कि मिस्र की महिला तलवार बाज नाडा हावेज ने पेरिस ओलंपिक में हिस्सा लिया था और आपको जानकर हैरानी होगी कि वह टूनामेंट के दौरान प्रेगनेंट थी जिहां इसके बावजूद भी उन्होंने टूनामेंट में हिस्सा लिया और एक मुकाबलों में जीत हासिल करने में भी काम्याब रही और इस बात का खुलासा खुद अथलीट ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर किया है जो अब तेजी से वारल हो रहा है बता दे कि महिलाओं की तलवार बानी प्रतियोगिता के टेबल आफ सोला में दक्षिर कोरियाई खिलारी से हारने के बाद नाडा हाफिज ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर किया जिसमें उन्होंने एक बड़ा खुलासा किया उन्होंने बताया कि वह सात महीने की मैं आज के कुछ घंटों बाद ही नाडा ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट कर लिखा कि सात महीने की गर्भवती ओलंपियन जो आपको पोडियम पर दो खिलारी दिख रहे थे वास्तों में वो तीन थे मैं मेरी प्रतियस पर्धी और मेरी आने वाली छोटी बच्ची जिया नाडा हाफिज ने अपने पोस्ट में लिखा मैरे बच्ची और मैंने शारीरिक और भावनात्मक दोनों चुनातियों का सामना किया गर्भवस्ता का रोलरçu कोस्टर अपने आप में कठिन है लेकिन जीवन और खेल के बीच संतुलन बनाये रखने की लडाई बेहत गाटिन पर मुझे गर्व है मैं भागिसाली हो कि मुझे अपने पती और अपने परिवार का भरोसा मिला जिससे मैं यहां तक पहुच पाई और यह ओलंपिक अलग था जिहां तीन बार ओलंपियन लेकिन इस बार एक छोटे ओलंपियन को साथ लेकर नाड़ा हाफिज ने टूनमेंट के दोरान अमेरिका की एलिजा बेथ टार्टा को वस्की को 15 में से 13 के अंतर से हराया था हलाकि नाड़ा हाफिज अपने अगले मुकाबले में दक्षिड कोरिया की जियोन हयांग से हार गए और वहां उन्होंने 15 में से 7 शिकस्त का सामना भी किया यह तीसरी बार था जब न मां योधा बनकर ओलम्पिक में खेली और कहीं न कहीं एक बार उन्होंने जीत भी हासिल किया था और इस पोस्ट को देखकर हर कोई अपनी अलग-अलग प्रतिक्रियाय दे रहा है महीं इस महिला के जजबे को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट में जाकर जरूर बताईएगा झाल